अटल मेरे साथ मौजूद हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विचारक हैं। शर्मा जी, स्वागत है आपका।
जी नमस्कार।
तो 22 जनवरी के बाद का क्या प्रोग्राम है?
22 जनवरी के बाद देश में भिन्न भिन्न क्षेत्रों से और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर श्रद्धालुओं का वो श्रद्धा का केंद्र है। वहाँ पर लोग दर्शन करने के लिए आएंगे। सबके दर्शन के लिए अयोध्या में भगवान रामलला का जो मंदिर है वो सबके लिए खुला रहेगा।
इसका राजनीतिकरण हो रहा है?
अब राजनीतिकरण, देखिए, जिनकी दृष्टि राजनीतिक है वो राजनीतिकरण करेंगे और भगवान राम इस देश में राजनीति का विषय नहीं हो सकते। इस देश के सांस्कृतिक गौरव का विषय है, इस देश की सनातन परंपराओं के विषय है और उनको राजनीति से जोड़कर देखना मुझे लगता है कि ये बड़ी संकीर्ण मानसिकता का द्योतक है। कोई सरकार अगर 2014 में चुनाव जीत कर आ सकती है, कोई सरकार अगर 2017 में UTTAR PRADEsh में जीत सकती है, 2019 में जीत दर्ज करा सकती है, 2022 में जीत दर्ज करा सकती है, तो ये आवश्यक नहीं है कि एक ऐसा विषय जो चार वर्षों से संघर्ष में था और जिसको इस देश की लोकतांत्रिक और जुडिशियल जस्टिस डिलीवरी सिस्टम के माध्यम से जिसको इस देश में स्वीकार किया गया, उसको लेकर के अगर एक निर्माण कार्य अपने चरम पर है, अपने वैभवशाली शिखर को और अपने पराकाष्ठा को प्राप्त कर रहा है, उसको भी राजनीति से जोड़कर देखना
क्या अपोजिशन को तो इसमें कोई इनविटेशन अभी तक नहीं गया?
मुझे नहीं लगता कि मुझे नहीं लगता
जिस न्यास ने आमंत्रित किया उसने अपोजिशन के किसी लीडर से मिलकर तो उन्हें अभी तक तो इनवाइट नहीं किया है।
मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि इस देश के माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ साथ इस देश के प्रत्येक राज्य के मुख्यमंत्री जी को भी निमंत्रण जाएगा, इस देश में प्रत्येक राज्यपाल को भी निमंत्रण जाएगा।
उन्हें भी करना चाहिए।
मुझे लगता है इस देश में पत्रकार मीडिया हाउस के आप सभी बंधुओं को भी निमंत्रण।
नहीं, अपोजिशन वालों को भेजोगे इनविटेशन? नहीं अपोजिशन वालों को इनविटेशन आएगा?
जी, इस देश में भगवान राम के मंदिर के लिए कोई पक्ष और विपक्ष जैसे वर्गीकरण नहीं हो सकते हैं। इस देश में भगवान राम के मंदिर के लिए इस देश में
नहीं, मैं इसलिए ऐसा पूछ रहा हूँ क्योंकि न्यास पर कंट्रोल तो आप लोग का है, तो आप ये तय करोगे कि भाई किसको इनविटेशन देना है।
नहीं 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 न्या, न्यास पर नियंत्रण, न्यास एक अपने आप में स्वतंत्र संस्था है, अपने निर्णय लेती है, उस पर कोई संगठन किसी प्रकार से ऐसा नियंत्रण करके उनको डे टू डे कोई निर्देश ऐसे नहीं देता। और मुझे नहीं लगता कि राम मंदिर के विषय पर किसी प्रकार की कोई राजनीति है कि पक्ष के लोग बुलाए जाएंगे, विपक्ष के लोग नहीं बुलाए जाएंगे। राम मंदिर इस देश की सनातन,
पर अभी तक कोई फार्मल स्टेटमेंट नहीं आया कि भाई इसमें अन्य दलों के भी अध्यक्षों को या प्रमुख लोगों को आमंत्रित किया जाएगा।
मुझे लगता है मुझे लगता है अभी मुझे लगता है थोड़ा प्रतीक्षा कर लेना चाहिए। अभी माननीय प्रधानमंत्री जी को निमंत्रण गया है, अभी आने वाले दिवसों में अन्य भी प्रमुख लोगों को, इस देश के गणमान्य संतों को, परमवीर चक्र, पद्मश्री और इस देश के विशिष्ट अलंकरणों से सम्मानित लोगों को प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित समाचार नहीं नहीं मैं फिर कह रहा हूँ ना, इस देश में राम मंदिर के उस आमंत्रण के लिए पक्ष और विपक्ष का कोई वर्गीकरण नहीं है।
सर, अपोजिशन वालों को भेजोगे कि नहीं? सर हम लोग को तो नहीं भी बुलाया जाएगा तो भी कैमरा लिए खड़े रहेंगे बाहर सर। हम लोग की इनविटेशन का कोई ईगो प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग तो खड़े ही मिलेंगे आपको।
नहीं नहीं, बात मैं ब्रजेश जी राम मंदिर के लिए, राम ब्रजेश जी राम मंदिर राम मंदिर को लेकर के किसी में कोई अहम हो भी नहीं सकता।
थोड़ा सा उनको क्लैरिटी दो जो दूसरे लोग हैं।
राम मंदिर और इस देश की सनातन परंपराओं के नायक के उस भव्य मंदिर के लोकार्पण कार्यक्रम को लेकर मुझे लगता कि इस देश के किसी मीडिया हाउस, किसी सामान्य नागरिक में भी कोई ईगो प्रॉब्लम होगी।
सर अपोजिशन वाला बताओ, आप मीडिया पे ही मत निकलो सर।
जी बताएं।
अपोजिशन को इनविटेशन जाएगा,
नहीं नहीं, इस, इस देश में सबको इन्विटेशन जाएगा। इस देश में विपक्ष भी, इस देश में, इस देश के, इस देश की सारी परंपराओं में विपक्ष भी शामिल है।
अपोजिशन को भी, और आप उनको इनविटेशन भेजेंगे।
भगवान राम के सामने पक्ष विपक्ष का कोई वर्गीकरण माने नहीं रखता है।
अभी तक आप कह नहीं पा रहे हैं कि उन्हें बुलाएंगे
नहीं, ये कहने की बात नहीं, ये तो समझने की बात है।
सर। क्यों नहीं कहने के बाद एक को कह के बुला रहे हैं और इनको मैं पांच बार पैरवी कर चुका हूं कि बुला लो, बुला लो, इनविटेशन दो, आप देने को तैयार नहीं हो।
मैं इसलिए कह रहा हूं, मैं मैं ये इसलिए मैं ये कह रहा हूं, मैं मैं ये कह रहा हूं ना, ये आज के दिन का सच है, अभी आने वाले हफ्तों का सच भी देखिएगा, थोड़ा समय लगेगा। माननीय प्रधानमंत्री जी का, माननीय प्रधानमंत्री जी के कार्यालय में आपने जाते हुए देखा, अन्य नेताओं से भी उनके संपर्क को आप आने वाले दिनों में विटनेस करेंगे।
ओके ठीक, मैं इस राउंड का अंतिम सवाल आपसे ये पूछना चाहता हूं कि क्या यही मुद्दा रहेगा पार्लियामेंट इलेक्शन में, अचीवमेंट?
मुझे नहीं लगता कि इस देश में भगवान राम को कभी भी राजनीतिक मुद्दे के आधार पर किसी चुनाव में इस्तेमाल किया जाना चाहिए और कोई इस्तेमाल करेगा। भगवान राम इस देश के सांस्कृतिक मानदंड और सांस्कृतिक प्रतिमानों के प्रतीक हैं और भगवान राम का मंदिर इस देश के सांस्कृतिक प्रतिमानों की पुनर्स्थापना का देना।
यही तो खूबसूरती है सर कि कहते नहीं हो लेकिन करते वही हो।
नहीं नहीं, मेरा ये कहना है ब्रजेश जी, जब विपक्ष ऐसे आरोप लगाता है जिसको आप कह रहे हैं कि राम लला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे, तो जब तारीख बताने की प्रक्रिया शुरू होगी तो फिर तो वो जब पॉलिटिकल डिबेट, पॉलिटिकल कोर्स में जब कोई डिस्कोर्स में चीज चली जाएगी, आप मुझसे प्रश्न पूछोगे, मैं प्रश्न का उत्तर दूंगा, तब वो राजनीतिक वो परिवेश में आएगा।
जी उत्तर वो नहीं दे रहे हो जो मैं चाहता हूं आपसे। मैं पांचवी बार पूछ रहा हूं कि अपोजिशन के टॉप लीडर्स को इनविटेशन जाएगा?
इस देश में, इस देश के जन सामान्य तक आमंत्रण पहुंचेगा। थोड़ा सा धैर्य रखिए।
All right, Deepak Ranjan, Samajwadi.